हेलो दोस्तों दोस्तों हमारी ऐप Vishnu ECONOMICS SCHOOL के स्टोर में इकोनॉमिक्स और commerce सब्जेक्ट से रिलेटेड ढाई सौ से अधिक कोर्स हैं। तो दोस्तों अगर आप यूजी में हो या पीजी में हो या आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या आपके पास यूजीसी नेट है या आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हो या किसी और कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो जहां पर इकोनॉमिक्स और commerce सब्जेक्ट है, तो आपके लिए हमारे पास कोर्स है। तो दोस्तों हमारी ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, Vishnu ECONOMICS SCHOOL।
Hello everyone, welcome to today's session. I am Kajol and in this video we are going to discuss performance of contract of sale. तो इसके पहले वाले वीडियोस में हम introduction of sale of goods act 1930 और उसके आगे के प्रोविजंस जो हैं वो डिस्कस कर लिए हैं और अब इस वीडियो में हम performance of contract of sale को डिस्कस करेंगे। So let's get started. तो अब यहाँ पे पहले performance of contract of sale की बात हम कर रहे हैं कि कैसे contract of sale का जो पूरा प्रोसेस है वो कैसे कंप्लीट होता है, इस contract का कैसे ये contract जो है वो परफॉर्म होता है। तो अब यहाँ पे section 31 of sale of goods act 1930 में इसकी डेफिनेशन है कि it is the duty of the seller, मतलब सेलर की ये ड्यूटी है, उसकी ऑब्लिगेशन है to deliver the goods and of the buyer to accept and pay for them. मतलब यहाँ पर सेलर की ये ड्यूटी है कि वो उन गुड्स को डिलीवर करेगा बायर को, और यहाँ पे बायर की ये ड्यूटी है कि वो जो गुड्स सेलर ने डिलीवर करे हैं उसको वो उन गुड्स को एक्सेप्ट करे और उन गुड्स को एक्सेप्ट करने के बाद उनके अगेंस्ट जो है वो payment करे सेलर को, pay for them in accordance with the terms of the contract, जो भी उस contract के टर्म्स एंड कंडीशंस थे उसके अकॉर्डिंग। तो तभी हम यहाँ पर performance of contract of sale को कंप्लीट मानते हैं, तभी हम मानते हैं कि यहाँ पर contract of sale जो है वो परफॉर्म हो गया। तो इसीलिए यहाँ पर हमने देखा कि it is the duty of the seller, मतलब अगर सेलर की यहाँ पर ये ड्यूटी है कि वो उन गुड्स को डिलीवर करेगा तो वहाँ पे बायर को भी उन गुड्स को एक्सेप्ट करना पड़ेगा और उनके अगेंस्ट payment करना पड़ेगा। और तभी हम बोलेंगे जैसे भी उस contract में लिखा है, जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है उस contract के, जब उसके अकॉर्डिंग वो contract कंप्लीट होता है तभी हम contract of sale की परफॉर्मेंस को कंप्लीट मानते हैं। तो अब यहाँ पे performance of contract of sale में हमने देखा कि यहाँ पर थ्री कीवर्ड्स हैं, थ्री प्रोसेस हमने यहाँ पे कंसिडर करे कि यहाँ पर पहले तो delivery of the goods हो रहा है, जो कौन कर रहा है, सेलर कर रहा है बायर को। तो पहले अब यहाँ पे सेलर उन गुड्स को ट्रांसफ़र करेगा, बायर को डिलीवर करेगा। उसके बाद बायर जो है जब वो गुड्स बायर के पास पहुंच जाएंगे उसके बाद बायर उन गुड्स को एक्सेप्ट करेगा। तो अब यहाँ पे ये स्टेप क्यों इम्पॉर्टेंट है, एक्सेप्टेंस जो है उन गुड्स का क्यों इम्पॉर्टेंट है बायर के थ्रू, because अगर बायर ने किसी और गुड्स के लिए अग्री किया होता और यहाँ पे सेलर ने अगर कोई रॉन्ग गुड्स उसको भेज दिए होते तो फिर यहाँ पे बायर को ये डिसीजन लेना होता कि वो उसको उन गुड्स को एक्सेप्ट करना है कि नहीं।
अगर यहाँ पे कोई इनकरेक्ट गुड्स जो है वो सेलर भेज देता है तो फिर यहाँ पर जो बायर है वो ऑब्लिगेटेड नहीं है कि वो उन गुड्स को एक्सेप्ट करे या उन गुड्स पे अपनी एक्सेप्टेंस दे। लेकिन अगर वो गुड्स जो हैं वो ठीक हैं, जैसे अग्री हुए थे वैसे ही वो गुड्स हैं, जैसा contract में लिखा था वैसे उन्हीं टर्म्स पे सेलर ने उन गुड्स को भेजा है, तो यहाँ पर बायर जो है वो उन गुड्स को एक्सेप्ट कर सकता है। लेकिन अगर कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पर सेलर ने कंप्लीट नहीं करी है, जब बायर ने उन गुड्स को एग्जामिन किया तब उसे वो गुड्स वैसे नहीं मिले, तो यहाँ पर बायर जो है वो उन गुड्स को रिजेक्ट भी कर सकता है। तो नेक्स्ट स्टेप है प्राइस ऑफ द गुड्स। जो बायर है वो सेलर को उन गुड्स का प्राइस जो है वो पे करेगा। अगर यहाँ पर बायर जो है वो उन गुड्स को एक्सेप्ट कर लेता है, उसके बाद उनके अगेंस्ट बायर को सेलर को कुछ पेमेंट जो है वो करना पड़ेगा। तो तभी यही तीनों स्टेप हैं जो performance of contract of sale में इंपॉर्टेंट है कि पहले यहाँ पर जैसे अग्री हुआ था सेलर को यहाँ पर उसकी ड्यूटी है कि वो उन गुड्स को बायर को ट्रांसफ़र करेगा। उसके बाद यहाँ पे बायर उन गुड्स को एग्जामिन करने के बाद उन पे अपनी एक्सेप्टेंस देगा और उसके बाद यहाँ पे बायर जो है वो उन गुड्स के अगेंस्ट जो है वो कोई प्राइस जो है वो पे करेगा। तो अब इसी जब ये तीनों स्टेप कंप्लीट हो जाते हैं तब हम मान लेते हैं कि यहाँ पर contract of sale जो है वो कंप्लीट हो गया है, यहाँ पे performance of the contract of sale हो गई है। तो अब यहाँ पे नेक्स्ट है delivery, कि हम delivery ऑफ द गुड्स जो है वो किसको कहते हैं। तो यहाँ पर इसका मतलब है यहाँ पर लॉ की टर्म्स में कि voluntary transfer of possession of goods, कि यहाँ पर जो सेलर है वो वॉलंटरीली उन गुड्स की पोजेशन को ट्रांसफ़र कर रहा है बायर को। अब हमने यहाँ पर देखा था कि ओनरशिप का ट्रांसफ़र करना या प्रॉपर्टी इन गुड्स को ट्रांसफ़र करना जो है वो पोजेशन ऑफ द गुड्स को ट्रांसफ़र करना नहीं है। तो ऐसे ही यहाँ पर ये स्टेप जो है वो इसीलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि सिर्फ ओनरशिप ट्रांसफ़र कर देने से गुड्स जो हैं वो बायर के नहीं हो जाएंगे, उसके बाद भी पोजेशन जो है वो ट्रांसफ़र करनी पड़ेगी, तभी बायर उन गुड्स को यूज़ कर पाएगा। तो अब इस केस में यहाँ पर delivery को समझना इसीलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये सेलर की ड्यूटी है कि वो गुड्स को डिलीवर करे बायर को, क्योंकि इसमें voluntary transfer of possession of the goods हो रहा है। सेलर के पास से अब एक्चुअली वो गुड्स जो हैं वो मूव करके बायर के पास पहुंच रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पर जो सेलर है वो पोजेशन ऑफ द गुड्स जो है वो ट्रांसफ़र कर रहा है, इसीलिए ये टर्म delivery जो है वो यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है। तो अब ये जो delivery है उसके थ्री मोड्स हो सकते हैं। मोड्स ऑफ delivery में यहाँ पर थ्री मोड्स ऑफ delivery हैं। फर्स्ट मोड है actual delivery, symbolic delivery and constructive delivery. तो अब एक्चुअल delivery हम किसको कहते हैं, जिसमें goods physically handed over by seller.
कि यहाँ पर जो गुड्स हैं वो फिजिकली हैंड ओवर करता है यहाँ पर सेलर जो है वो बायर को। यहाँ पर कुछ गुड्स जो हैं वो टेंजिबल फॉर्म में अभी उस पॉइंट पर होते हैं, उस टाइम पर प्रेजेंट होते हैं जिस टाइम पे वो contract हो रहा है, और तभी के तभी वो गुड्स जो हैं वो सेलर बायर को ट्रांसफ़र कर देता है। तो इसीलिए वहाँ पर फिजिकली हैंड ओवर हो जाते हैं वो गुड्स सेलर के थ्रू बायर को। तो इसीलिए इसको हम कहते हैं कि यहाँ पर एक्चुअल delivery हो गई उन गुड्स की। नेक्स्ट है सिंबॉलिक delivery. अब उन गुड्स का कोई सिंबल है और उसको फिर जो सेलर है वो बायर को ट्रांसफ़र कर रहा है। तो अब सिंबॉलिक delivery का एग्जाम्पल कैसे हो सकता है कि मान लेते हैं यहाँ पर सेलर का एक गोडाउन है और बायर ने वो पूरा गोडाउन जो है वो परचेज कर लिया है सेलर से। तो अब यहाँ पे वो गोडाउन के जो गुड्स हैं वो ट्रांसफ़र करने से अच्छा जो सेलर है वो उस गोडाउन की कीज़ जो हैं वो बायर को दे देता है कि अब ये गोडाउन में जितने भी गुड्स हैं वो आपके हैं। तो इसीलिए इसको हम सिंबॉलिक delivery कहते हैं कि उन गुड्स को एक्चुअली ट्रांसफ़र करने से बेटर जो सेलर है उसने उस गोडाउन की जो कीज़ हैं वो ही बायर को ट्रांसफ़र कर दी हैं, बायर को दे दी हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि यहाँ पर उन गुड्स की सिंबॉलिक delivery हो गई, वो गुड्स उस की के सिंबल से ट्रांसफ़र हो गए सेलर के थ्रू बायर को। तो अब नेक्स्ट है यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव delivery. अब कंस्ट्रक्टिव delivery में ये होता है कि यहाँ पर जो सेलर है उसके पास एक्चुअली वो गुड्स प्रेजेंट नहीं होते। मतलब यहाँ पर अगर सेलर है उसके पास कोई ऐसा पर्सन है जिसने सेलर के गुड्स को प्रोटेक्टेड रखा होता है, सेफ कस्टडी में रखा होता है, तो अब वो जो पर्सन जिसने सेलर के गुड्स को सेफ कस्टडी में रखा है उसको ऐसा बोला जाता है कि सेलर उसको ऐसा बोलता है कि आप वो गुड्स जो हैं वो आप बायर को ट्रांसफ़र कर दो, तो फिर इसको हम कहते हैं कि वो कंस्ट्रक्टिव delivery है कि यहाँ पर सेलर ने वेयर हाउस मैन को बोला लेट से कि वो जो गुड्स हैं वो बायर को ट्रांसफ़र कर दो, तो इसी प्रोसेस को हम कंस्ट्रक्टिव delivery कहते हैं। इसमें थ्री पर्सन इन्वॉल्व हैं, यहाँ पर एक सेलर होगा और इसके जो गुड्स हैं वो वेयर हाउस मैन के पास होंगे। जो भी पर्सन उन गुड्स को सेफ कस्टडी में रख रहा है उसको सेलर बोलेगा कि वो गुड्स जो हैं वो बायर को ट्रांसफ़र कर दो, और उसके बाद वो वेयर हाउस मैन जो है वो उन गुड्स को बायर को ट्रांसफ़र करेगा। तो इसीलिए यहाँ पर इसको हम कंस्ट्रक्टिव delivery बोलते हैं या फिर इसको हम delivery बाय अटॉनमेंट भी बोल सकते हैं। तो ये हुआ Mode of delivery, जिसमें हमने थ्री मोड्स ऑफ delivery पढ़ लिए। अब नेक्स्ट हम देखेंगे कि क्या rules as to delivery of the goods हैं, क्या रूल्स होते हैं गुड्स को डिलीवर करते समय, क्या रूल्स हैं जो सेलर एंड बायर दोनों ही कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज को फॉलो करने पड़ते हैं। तो ऐसे ट्वेल्व रूल्स हैं जो हमें यहाँ पर पढ़ने हैं, तो हम इन्हें वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो अब फर्स्ट रूल है यहाँ पर delivery में भी आइदर एक्चुअल, सिंबॉलिक और कंस्ट्रक्टिव। तो हमने यहाँ पर देखा ही था कि Mode of delivery जो है वो डिफरेंट हो सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि delivery में भी आइदर एक्चुअल, सिंबॉलिक और कंस्ट्रक्टिव, कि जो delivery है वो एक्चुअल भी हो सकती है, सिंबॉलिक delivery भी कर सकता है यहाँ पर सेलर, और कंस्ट्रक्टिव delivery भी कर सकता है।
नेक्स्ट रूल है delivery and payment are concurrent conditions. अब जो delivery ऑफ द goods है और payment ऑफ द goods है वो कंकरेंट कंडीशंस हैं कि वो दोनों कंडीशंस जो हैं वो एक साथ परफॉर्म हो जानी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यहाँ पर सेलर जो है उसने तो गुड्स ट्रांसफ़र कर दिए बायर को, लेकिन बायर ने उन गुड्स के अगेंस्ट जो है वो प्राइस पे नहीं किया है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि बायर ने प्राइस पे कर दिया है और सेलर जो है वो गुड्स ट्रांसफ़र नहीं कर रहा है बायर को। तो इसीलिए यहाँ पर delivery एंड payment जो है वो कंकरेंट कंडीशंस हैं, वो एक साथ परफॉर्म हो जाने चाहिए। नेक्स्ट है यहाँ पर effect of part delivery when property in goods is to pass on delivery. मतलब अगर ऐसा है कि सेलर का इंटेंशन है कि वो सारे ही गुड्स जो हैं वो डिलीवर करना चाहता है बायर को, जो भी उसने जो भी contract में अग्री हुआ था, तो अब यहाँ पे अगर सेलर ऐसा करता है कि वो पार्ट्स में डिलीवर करता है गुड्स, लेट्स से गुड्स की क्वांटिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है और इसीलिए जो सेलर है वो पार्ट delivery करता है गुड्स की इस इंटेंशन के साथ कि वो आगे भी उन गुड्स को जो है वो ऐसे ही पार्ट delivery करेगा उन गुड्स की और वो ऐसे करके सारे ही गुड्स जो हैं वो बायर को पहुंचा देगा। तो अगर ऐसी इंटेंशन से सेलर जो है वो गुड्स ट्रांसफ़र कर रहा है तो उस पर सेम ही रूल एप्लीकेबल होगा अगर वो delivery सारे ही गुड्स के एक साथ करता तो। तो पार्ट delivery पे भी वही रूल्स एप्लीकेबल होंगे जो पूरी होल delivery पे एप्लीकेबल होने थे। तो अब यहाँ पे नेक्स्ट फोर्थ रूल है buyer to apply for delivery. मतलब कि यहाँ पर अगर ऐसा होता है कि बायर एंड सेलर के बीच में अगर sale of goods का contract हो जाता है और, और अब यहाँ पर हमने पढ़ा था कि यहाँ पर ड्यूटी है सेलर की कि वो गुड्स को डिलीवर करे यहाँ पर बायर को, लेकिन अगर ऐसा होता है कि सेलर यहाँ पे अपनी ड्यूटी परफॉर्म नहीं करता है और बायर भी सेलर को ऐसा नहीं बोलता है कि गुड्स जो हैं वो डिलीवर कर दो, तो फिर इस केस में बायर जो है वो उन गुड्स को रिकवर नहीं कर पाएगा अगर वो ऐसा रीजनेबल टाइम में नहीं करता तो। तो यहाँ पर बायर को भी अप्लाई करना पड़ेगा, उसको सेलर को ये बताना पड़ेगा कि कुछ गुड्स जो हैं वो अभी सेलर को बायर को डिलीवर करने हैं। तो तभी यहाँ पर बायर की ये ड्यूटी है कि वो अप्लाई करे कि सेलर जो है वो गुड्स को डिलीवर कर दे बायर को। और अगर बायर जो है वो रीजनेबल टाइम के अंदर अंदर अगर ऐसा नहीं करता है तो फिर यहाँ पर बायर जो है वो एलिजिबल नहीं होगा कि वो उन गुड्स को रिकवर कर पाए। नेक्स्ट है यहाँ पर delivery of goods within reasonable time. तो अब जैसे यहाँ पर बायर की ड्यूटी हमने देखी कि वो अप्लाई करे delivery के लिए गुड्स की, वैसे ही यहाँ पर सेलर जो है उसकी भी ये ड्यूटी है कि वो रीजनेबल टाइम के अंदर अंदर जो है वो गुड्स की delivery कर दे। तो इसीलिए यहाँ पर वो जो सेलर है ये उसका टाइमली डिलीवर करना उन गुड्स को इम्पॉर्टेंट है। और ऐसा स्पेशली उन केस में होता है जिस केस में पेरिशेबल गुड्स होते हैं, मतलब जो गुड्स जो हैं वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं, जैसे फ्रूट्स हो गए, अगर वो पेरिशेबल गुड्स हैं तो उस केस में फिर ये जो रीज़नेबल टाइम है ये कम होगा, और अगर वो नॉन पेरिशेबल गुड्स हैं तो उस केस में रीज़नेबल टाइम जो है वो ज़्यादा भी हो सकता है। लेकिन दोनों ही केसेस में, चाहे वो पेरिशेबल गुड्स हैं चाहे नॉन पेरिशेबल गुड्स हैं, दोनों ही केसेस में रीज़नेबल टाइम के अंदर यहाँ पर सेलर को उन गुड्स को बायर को डिलीवर करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट है यहाँ पर place ऑफ delivery, मतलब कि जो place पहले अग्री हुआ था कि उस place पर ही सेलर को गुड्स डिलीवर करने हैं बायर को, तो उसी place पर जो है वो सेलर को डिलीवर करने पड़ेंगे गुड्स बायर को। Let's say यहाँ पर बायर ने अपना कोई एड्रेस दिया था और सेलर यहाँ पर लायबल है उसी एड्रेस पर उन गुड्स को डिलीवर करने के लिए। तो इसीलिए place ऑफ delivery से हम यही समझते हैं कि जो पहले contract में अग्री हुआ था, जो भी बायर ने या सेलर ने अग्री किया था कि उसी place पर delivery होगी गुड्स की, तो उसी place पर उन गुड्स की delivery होनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता है, सेलर अगर किसी और एड्रेस पे उन गुड्स को डिलीवर कर देता है, तो फिर उस केस में यहाँ पर बायर का डिस्क्रिप्शन होगा कि वो उन गुड्स को एक्सेप्ट करना चाहता है कि नहीं। तो नेक्स्ट है यहाँ पर delivery of goods where they are in possession of third party, मतलब अब delivery of the goods करना है यहाँ पर सेलर को जब वो गुड्स जो हैं वो किसी थर्ड पार्टी के पोजेशन में है, किसी थर्ड पार्टी के घर पर हैं। तो ये सेम केस हो गया जो, जो हमने कंस्ट्रक्टिव delivery के केस में देखा था कि यहाँ पर जो पोजेशन है वो वेयर हाउस मैन के पास है उन गुड्स का, और यहाँ पर सेलर जो है वो वेयर हाउस मैन को बोलेगा कि कुछ पर्टिकुलर गुड्स जो हैं वो बायर को ट्रांसफ़र कर दो, तो फिर उस केस में यहाँ पर वो वेयर हाउस मैन जो है वो उन गुड्स को बायर को ट्रांसफ़र करेगा। तो वही यहाँ पर ये रूल है कि delivery of goods where they are in possession of third party, a case of constructive delivery ही है ये कि थर्ड पार्टी के पास है उन गुड्स का पोजेशन, और अब सेलर जो है वो उस पार्टी को बोलेगा कि आप बायर को वो गुड्स ट्रांसफ़र कर दो, फिर वो जो थर्ड पार्टी है वो उन गुड्स को बायर को ट्रांसफ़र करेगी। जो हमने इस केस में देखा कि यहाँ पर गुड्स जो हैं वो वेयर हाउस मैन के पास थे। तो अब यहाँ पे नेक्स्ट है एक्सपेंसेस ऑफ delivery, कि अब जो delivery के एक्सपेंसेस हैं वो कौन बेयर करेगा। तो ऐसा जो एक्सपेंसेस हैं वो पहले ही contract में डिसाइड हो जाता है कि उन एक्सपेंसेस ऑफ द delivery को कौन बेयर करने वाला है, और इस, इन एक्सपेंसेस को, एक्सपेंसेस ऑफ delivery को बेयर करने वाली पार्टी जो है वो बायर भी हो सकती है और सेलर भी हो सकता है।
ये डिपेंड करता है कि उनको contract में क्या अग्री हुआ था पहले। Contract में buyer ने ये ऑब्लिगेशन लिया था, ये लाइबिलिटी ली थी, जो भी delivery चार्जेस होंगे वो बेयर करेगा, तो यहाँ पर buyer की लाइबिलिटी बनती है उन एक्सपेंसेस को पे ऑफ करने की जो भी delivery में लगेंगे। लेकिन अगर सेलर ने ही contract में ऐसा अग्री किया था कि वो उन गुड्स को डिलीवर करवाएगा, तो फिर उस केस में जो है वो सेलर की लाइबिलिटी बनती है कि वो उन एक्सपेंसेस को बियर करे जो भी delivery में हुए हैं। और अगर ऐसा होता है कि contract में कुछ भी नहीं लिखा हुआ या पहले से ही कुछ भी अग्री नहीं हुआ था अगर इस contract के ऊपर, तो फिर जो एक्सपेंसेस हैं वो यहाँ पर सेलर को बियर करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर अगर अग्री हुआ था तो फिर दोनों में से कोई भी पार्टी बियर कर सकती है, लेकिन अगर पहले से contract में कुछ भी लिखा हुआ नहीं था, कुछ भी अग्री नहीं हुआ था इस पॉइंट पर कि एक्सपेंसेस कौन बियर करेगा, तो फिर उस केस में सेलर को ही वो एक्सपेंसेस जो हैं वो बियर करने पड़ेंगे। तो नेक्स्ट है यहाँ पर delivery ऑफ रॉन्ग क्वांटिटी और डिफरेंट क्वालिटी। मतलब अब यहाँ पर जो सेलर है उसने या तो कोई रॉन्ग क्वांटिटी की अगर कुछ भी क्वांटिटी जो पहले अग्री हुई थी उससे कोई डिफरेंट क्वांटिटी यहाँ पर सेलर ने ट्रांसफ़र कर दी है buyer को, या फिर डिफरेंट क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट जो है वो सेलर ने buyer को ट्रांसफ़र किया है, तो उस केस में क्या होगा, Buyer can reject the whole और एक्सेप्ट द होल और पार्ट। मतलब कि यहाँ पर buyer की डिस्क्रिप्शन पे ये डिपेंड करता है कि उसको रॉन्ग क्वांटिटी में से जितनी भी राइट क्वांटिटी है वो उनको एक्सेप्ट कर सकता है, या तो वो सारी एक्सेप्ट कर सकता है या फिर जो सिर्फ राइट क्वांटिटी है वो उन्हीं को एक्सेप्ट करेगा, बाकी वो वापस कर देगा। या फिर अगर क्वालिटी डिफरेंट आई है तो वो उनको एक्सेप्ट भी कर सकता है और रिजेक्ट भी कर सकता है। लेकिन अगर कुछ प्रोडक्ट्स की सही क्वांटिटी है जो अग्री हुई थी तो फिर उस केस में वो पार्ट अग्री कर जाएगा, पार्ट एक्सेप्ट कर लेगा और पार्ट ऑफ द प्रोडक्ट को रिजेक्ट कर देगा। तो इसीलिए यहाँ पर अगर सेलर ऐसा करता है कि वो रॉन्ग क्वांटिटी या फिर डिफरेंट क्वालिटी जो है वो डिलीवर कर देता है, तो फिर वो buyer की डिस्क्रिप्शन पे होगा कि वो उनको एक्सेप्ट करता है या रिजेक्ट। तो अब टेंथ रूल है यहाँ पर इंस्टॉलमेंट डिलीवरीज, कि अब यहाँ पर सेलर जो है वो इंस्टॉलमेंट्स में कुछ delivery कर रहा है गुड्स की। If not agreed before, buyer will not accept installment delivery. मतलब कि अगर ऐसा पहले से अग्री नहीं हुआ था कि सेलर जो है वो इंस्टॉलमेंट में भी delivery कर सकता है गुड्स की, तो यहाँ पर buyer जो है वो उन इंस्टॉलमेंट delivery को एक्सेप्ट करने से मना भी कर सकता है। कि मतलब अगर यहाँ पे सेलर जो है वो पार्ट delivery कर रहा है और ऐसा पहले से अग्री नहीं हुआ था contract में, तो यहाँ पर फिर buyer जो है वो ऐसा मना भी कर सकता है कि वो उसको इंस्टॉलमेंट delivery जो है वो एक्सेप्ट नहीं करनी।
तो अब नेक्स्ट इलेवेंथ रूल है यहाँ पर delivery ऑफ कैरियर। तो अब यहाँ पर जब सेलर जो है वो बायर को गुड्स जब डिलीवर करेगा तो वो किसी कैरियर के थ्रू कर रहा होगा और वहाँ पर उस कैरियर की लायबिलिटी बनती है, उसकी ड्यूटी बनती है कि वो उन गुड्स को सेफ कस्टडी में रखे और उनको सेफली बायर तक पहुँचा दे। तो इसीलिए यहाँ पर delivery टू कैरियर हो रहा है। सेलर पहले कैरियर को ट्रांसफ़र करेगा वो गुड्स, उसके बाद वो कैरियर जो है वो बायर को उन गुड्स को पहुँचा देगा। तो अब यहाँ पे वो कैरियर कोई भी हो सकता है, चाहे वो बायर ने अग्री किया हो चाहे नहीं कि उसी कैरियर से उसे गुड्स चाहिए। तो यहाँ पे सेलर जो है वो ब-, कैरियर को पहले उन गुड्स को ट्रांसफ़र करेगा, उसके बाद वो कैरियर जो है वो बायर को उन गुड्स को डिलीवर कर देगा। तो अब यहाँ पे लास्ट रूल है liability of buyer for neglecting to take delivery of the goods. अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि अगर बायर जो है वो delivery of the goods जो है वो लेने से मना कर देता है, तो मतलब अगर सेलर ने कुछ गुड्स जो हैं वो बायर को भेज दिए हैं और उसके बाद बायर जो है वो उन गुड्स की delivery लेने से मना कर देता है, अब उसका रीज़न कुछ भी हो सकता है कि यहाँ पर बायर जो है या तो वो इंटेंशनली ऐसा कर रहा है, गुड्स सही है उसके बाद भी वो उनकी delivery लेने से मना कर रहा है, तो फिर उस केस में यहाँ पर बायर लायबल होगा। जो भी सेलर को लॉस हुआ है उसके नेग्लेक्शन से, जो भी उसने नेग्लेक्ट की है delivery ऑफ द goods, उसके अगेंस्ट सेलर को जो भी लॉस हुआ है वो यहाँ पर बायर बियर करेगा। लेकिन अगर ऐसा होता है कि कुछ डिफेक्ट था और उसके चलते यहाँ पर बायर ने उन गुड्स को रिटर्न किया था, नेग्लेक्ट किया था उन गुड्स की delivery को, तो फिर यहाँ पर बायर जो है उसको कंपनसेशन मिलेगा। लेकिन अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं बायर की लायबिलिटी की, कि अगर वो नेग्लेक्ट करते हैं delivery ऑफ द goods, तो फिर उस केस में सेलर को अगर जो भी लॉस हुआ इस एक्शन की वजह से बायर के, तो फिर उस केस में बायर को यहाँ पे उन लॉसेस को बेयर करना पड़ेगा और सेलर को पे ऑफ करना पड़ेगा। तो I hope अब आप ये रूल्स जो हैं वो समझ गए होंगे और जो हमने यहाँ पर delivery और इसकी Mode of delivery डिस्कस किए वो भी आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर ही टाइप्स के होते हैं। और हमने यहाँ पर देखा था कि कैसे performance of contract of sale complete होता है। तो अब इसके नेक्स्ट वीडियो में हम rights of unpaid seller discuss करेंगे। So that's it for this video. Thank you.